Hello friends, welcome to my channel true reality tech. और आज कंटिन्यू करेंगे हम लोग delta exchange वाली वेबसाइट को, जो कि इंडिया में first forex crypto trading legal website है। तो इससे पहले मैं इसके ऊपर वीडियो बना चुका हूँ, कैसे साइन अप करना है उसके बारे में मैं बता चुका हूँ, तो कैसे साइन अप करना है, कैसे उसमें फंड ऐड करना है, कैसे विड्रॉ करना है, इस पर कंप्लीट वीडियो बना चुका हूँ, जो कि आपको आई बटन या मेरे वीडियोस के सेक्शन में जाके देख सकते हैं। आज बात करेंगे इसमें क्या charges करता है स्टॉक, जो इसमें crypto trading है तो ऑप्शंस पे तो नहीं काम कर रहे हैं। फ्यूचर में हम आपको जो क्रिप्टो है वो बाय करके दिखाएंगे, क्या charges कट रहे हैं क्या नहीं कट रहे हैं, वो सारी चीज़ें आज इस वीडियो में बताएंगे जब भी आप एक क्रिप्टो बाय कर रहे हैं या सेल कर रहे हैं। लेकिन उससे पहले मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले, बेल नोटिफिकेशन दबा दे, क्योंकि delta exchange india से रिलेटेड जो और वीडियोस आने वाली है आपसे मिस ना हो जाए। हो सकता है ये वीडियो आप देख रहे हो लेकिन आपने बेल नोटिफिकेशन नहीं दबाया हो, बीच की कोई वीडियो मिस हो जाए। तो धीरे धीरे करके delta exchange को पूरा एक्सप्लोर करेंगे। तो, तो मैं ले चलता हूँ अपनी स्क्रीन पे और आपको दिखाता हूँ कि delta exchange india में क्या ट्रांजैक्शन, क्या ब्रोकरेज charges आपको पे करने पड़ेंगे हर एक सिंगल trading में।
तो फ्रेंड्स बाय और सेल दो ऑप्शन आपको मिलते हैं और दोनों ही ऑप्शन में लेवरेज यहाँ पे आप सेट कर सकते हैं और इसको हंड्रेड कर दीजिएगा, वरना क्वांटिटी इतनी कम बाय कर पाएंगे अगर आपके वॉलेट में बहुत ही कम फंड है। अगर आपका फंड कम से कम फिफ्टी थाउजेंड के ऊपर है तो फाइव एक्स टेन एक्स तक रखेंगे तो भी आप काफ़ी अच्छी मार्जिन पे यहाँ कॉन्ट्रैक्ट बाय कर सकते हैं। और कॉन्ट्रैक्ट क्या है मैं दिखा दूँ एक बार। सेल शॉर्ट कर सकते हैं, बाय लॉन्ग कर सकते हैं, जो लेवरेज है उसको कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने हंड्रेड पे रखा है, आप इसको भी हंड्रेड पे कर दें। यहाँ पे देखिए कॉन्ट्रैक्ट ऑप्शन है, यूएसडी है, बीटीसी है। तो यहाँ बाय डिफ़ॉल्ट अगर आप रिफ्रेश भी करते हैं, मैं एक बार रिफ्रेश करके दिखा देता हूँ पेज को। तो देखिए रिफ्रेश करा, रिफ्रेश करने के बाद ऑटोमेटिक यहाँ कॉन्ट्रैक्ट पे सेट रहता है, तो आप इस पर ही रहने देंगे। यूएसडी या बीटीसी में बाय नहीं करेंगे। यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट आता है, लिखा है one contract equal to zero point zero zero one BTC, मतलब इतना आप खरीद रहे हैं। अगर आप वन कॉन्ट्रैक्ट करना है, one BTC equal to thousand contract आ जाएगा। अब यहाँ थाउजेंड जब करेंगे तो देखिए यहाँ पे वन बीटीसी आ गया कि एक बीटीसी अगर हमको कॉइन बाय करना है तो उसके लिए कितने कॉन्ट्रैक्ट लेने पड़ेंगे। तो यहाँ पे आपको कॉन्टैक्ट का नंबर लिखना है, कैलकुलेट ऑटोमेटिक हो जाएगा। जैसे ट्वेंटी कॉन्ट्रैक्ट बाय करना है तो यहाँ पे बता दिया है कि ये ज़ीरो पॉइंट टू ज़ीरो है, जिसके लिए मार्जिन यूएसडी इलेवन पॉइंट थर्टी सिक्स लग रही है और ये अवेलेबल बैलेंस के अंदर आ जाएगा। अगर आप ज़्यादा कॉन्ट्रैक्ट यहाँ पे अप्लाई करेंगे तो अवेलेबल मार्जिन जो है वहाँ पे इनसफिशिएंट बैलेंस बता देगा। जैसे मैं यहाँ पे लिख देता हूँ हंड्रेड, तो देखिए इनसफिशिएंट बैलेंस आ गया, क्योंकि इसको बाय करने के लिए मेरे पास बैलेंस कम से कम फिफ्टी सिक्स डॉलर यूएसडी होना चाहिए। तो इसलिए कम से कम लॉट बाय करें, पहले प्रैक्टिस करें इसमें और उसके बाद फिर ज़्यादा अपने जो कॉन्ट्रैक्ट है उसको बढ़ाए। तो यहाँ बाय करने के लिए या सेल शॉर्ट करने के लिए सेम चीज़ें हैं। अब नीचे एक चीज़ और इम्पोर्टेंट है, जहाँ फ़ीस लिखा हुआ है, फ़ीस पे जब क्लिक करेंगे तो यहाँ मेकर फ़ीस आता है और टेकर फ़ीस आता है। ये फ़ीस जब भी आप यहाँ पे बाय सेल करेंगे तो लगेगी। और जैसे इंडियन मार्केट में होता है ज़्यादातर, आपने अगर यूज़ करा हो इससे पहले ज़ेरोधा, अपस्टॉक्स, ग्रो, एंजल वन, कि जब आप बाय करेंगे तो भी आपको एक फ़ीस charges देनी है और जब सेल करेंगे तो भी एक charges देना है। तो वो दोनों ही charges आपको दोनों ही टाइम पे देने पड़ते हैं।
अब यहाँ पे वो charges क्या हैं, कैसे आपको पता चलेगा। देखिए यहाँ पे जब क्लिक करा था तो दो चीज़ें आई हैं, मेकर और टेकर। मेकर मतलब होता है अगर आप यहाँ पे बाय करेंगे या सेल करेंगे लिमिट प्राइस लगा के, मतलब आपने कहा कि मुझे इस प्राइस पे चाहिए, तब आपको 0.02% लगेगा जो भी ट्रांजैक्शन के charges होंगे। लेकिन अगर आप कहेंगे जो भी मार्केट चल रही है उसी रेट पे बाय हो जाए तो आपको 0.05 मतलब जस्ट डबल हो जाएगा लिमिट लगाए बिना। तो यहाँ पे हमेशा लिमिट लगा के बाय करें और लिमिट में भी आपको अच्छा प्राइस मिलता है। अब अगर लिमिट लगा के आपको सेल या बाय करना है तो कैसे करेंगे ये बताते हैं। तो बाय लॉन्ग पे आएंगे, लिमिट प्राइस है। अब देखिए लिमिट प्राइस पे जब आते हैं आपको बेस्ट ऑफर पे बार बार क्लिक करना होता है, लेकिन उससे पहले यहाँ पे आप अपने कॉन्ट्रैक्ट नंबर को लिख लेंगे कितना कॉन्ट्रैक्ट आपको लेना है। तो यहाँ पे मैं कम से कम लेता हूँ, तो यहाँ पे मैंने 20 कॉन्ट्रैक्ट ले लिए हैं जो कि हो गए हैं 0.020। इस, इसको बाय करने पे क्या charges होंगे और बाद में अगर इसको मैं लॉस हो रहा है या प्रॉफिट हो रहा है फिर इसको सेल करेंगे तो क्या charges होंगे, कंप्लीट वीडियो आज इसमें आपको मिलेगी। यहाँ पे मैंने एक पोजीशन क्रिएट करी है। जब आप पोजीशन क्रिएट कर लेते हैं मतलब सेल या बाय कर लेते हैं, स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको अपनी पोजीशन का ऑर्डर्स मिलता है। यहाँ पे आप सारी चीज़ें देख सकते हैं किस प्राइस पे एंट्री करी है। यहाँ पे एक बटन है ऑटो टॉपअप का, ये ज़रूर ऑन कर लीजिएगा क्योंकि होता क्या है तो यहाँ पे ये ऑटोमेटिकली जब इसको लगता है मार्केट एक तरफा गिर रही है, पोजीशन जो होता है ये है एस्टिमेटेड लिक्विडेशन, ये ऑटोमेटिकली कट हो जाता है। तो ये चा, आप चाहते हैं कि भाई मैं बात तो सौ रुपये हैं, दस रुपये तक हम झेल सकते हैं, दस रुपये तक जब तक मार्केट रिवर्स नहीं होगी तब तक स्टॉप लॉस की ओर हिट ना करे। और मान लीजिए आपने ये लगा ऑन नहीं करा है तो ऑटोमेटिकली जैसे ही तीन डॉलर या चार डॉलर होगा, जो भी आपने पोजीशन क्रिएट करी ऑटोमेटिकली एसएल हिट हो जाएगा। और उसके बाद फिर मान लीजिए मार्केट आपके फेवर में भी जाएगी तो आपको फिर दोबारा से जल्दी से फिर से बाइंग करनी पड़ेगी। इसलिए इसको ऑन ज़रूर रखिएगा जिससे ऑटोमेटिक एसएल हिट ना हो। टारगेट और एसएल भी यहीं से लगा सकते हैं। आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने पॉपअप आएगा, यहाँ से टारगेट फिक्स कर सकते हैं, यहाँ से एसएल फिक्स कर सकते हैं। मैं अभी एक आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, बहुत अच्छी फीचर है इसमें। जैसे ये देख सकते हैं ये करंट प्राइस चल रहा है वो शो हो रहा है, यहीं से पोजीशन को क्लोज कर सकते हैं। मैं अभी एक एसएल बनाऊंगा जो कि काफ़ी नीचे रखूंगा क्योंकि मुझे एसएल सेट नहीं करना, मैं एसएल देखता रहता हूं और मुझे लगता है जब फाइव डॉलर हो जाएगा या सिक्स डॉलर हो जाएगा तब मैं खुद मैनुअली कट कर दूंगा। तो यहाँ पे ये है फाइव सिक्स सिक्स करके बनाते हैं, छप्पन छाछठ छः छः। तो ये इसको स्टॉप लॉस बनाते हो, जो मुझे दिखाना है मैं वो आपको बताता हूँ, छप्पन छाछठ छः। तो देखिए ये मैंने स्टॉप लॉस बनाया, इसको यहाँ पे सेट करा, ये ट्रिगर हो गया। ट्रिगर होने के बाद जब ये सेट हो जाता है तो थोड़ा सा इसको स्क्रॉल करेंगे और ये देखिए मेरा स्टॉप लॉस यहाँ रेड कलर से नीचे आ रहा है। अब आपने स्टॉप लॉस यहाँ पे लगा दिया है, फिर आपने देखा यार मेरा जो टारगेट है वो तो बस अचीव होने ही वाला है, अगर उससे और ऊपर जाएगा तो होल्ड करेंगे, नहीं जाएगा तो वह नहीं जाएगा तो फिर एग्जिट कर देंगे। और स्टॉप लॉस यहाँ लगा था तो स्टॉप लॉस को भी आप देखिए इस तरह से ऊपर नीचे करके शिफ्ट करके ट्रेल कर सकते हैं। देखिए मैंने ऊपर करा, अपडेट हो गया, ये नोटिफिकेशन लेफ्ट बॉटम कॉर्नर पे ग्रीन कलर से आ गया और यहाँ स्टॉप लॉस चेंज हो गया। स्टॉप लॉस को हटाना है तो आप यहीं पे क्लिक कर देंगे, स्टॉप लॉस हट भी जाएगा। तो इस तरीके से अगर स्टॉप लॉस आप टारगेट के करीब भी एकदम ले जाते हैं और जैसी मार्केट थोड़ी सी रिवर्स होगी तो वहाँ से भी स्टॉप लॉस कट जाएगा। आपको बार बार स्टॉप लॉस लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बस एक बार यहाँ पे नीचे आके सेट करेंगे और वो आपकी स्क्रीन पे काम करता रहेगा। और जो ये फीचर मैं आपको दिखा रहा हूँ same as it is mobile पे भी चलता है।
वर्क करेगी। मान लीजिए आपको लगता है आपने टारगेट बहुत दूर का सेट कर दिया है या फिर टारगेट छोटा सेट करा था, अब लगता है कि किसी रेजिस्टेंस या सपोर्ट को ब्रेक करा है मार्केट ने और अब और ऊपर जाएगा, तो टारगेट भी इसी तरह से सेट करने के बाद आप उसको ऑन द स्क्रीन चार्ट के ऊपर इस तरह से ऊपर नीचे ड्रैग करके शिफ्ट कर सकते हैं। तो ये बहुत अच्छे फीचर हैं। और ज़्यादा अपने पोजीशन जो आपने ओपन करी है बाद में उसको क्लोज कर दी है, किसी दिन आपको देखना चाहते थे क्या लिया था, क्या बाय करा था, किस प्राइस पे है, कैलकुलेशन करनी है, तो उसके लिए राइट टॉप कॉर्नर पे ये प्रोफाइल का जो आइकन है इसके ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पे ट्रांजैक्शन लॉग्स का ऑप्शन है, यहाँ पे आ जाएंगे। ट्रांजैक्शन लॉग्स में आपकी सारी trading की हिस्ट्री होगी और यहाँ पे जो मेन है ऑर्डर हिस्ट्री पे जब आएंगे तो यहाँ बहुत ज़्यादा पॉइंट्स में होता है, इसको कैलकुलेट करना ईजी नहीं होता, लेकिन बता दे रहे हैं आपको। कैश फ्लो देख सकते हैं। कैश फ्लो का मतलब ये होता है पोजीशन बनाने के बाद सेल या बाई की, उसके बाद आपने कितना लॉस करा, कितना प्रॉफिट करा। और उसके बाद थोड़ा सा और स्क्रॉल करेंगे तो यहीं पे आपका आ जाएगा Trading Charges. तो यहाँ पे कहाँ गया, ये रहा trading फीस करके आता है, ये रहा trading फीस। अब लेकिन ये पॉइंट में इतना है कि समझ में नहीं आ रहा कितना कटा कितना नहीं कटा, तो उसके लिए बगल में आता है फिल हिस्ट्री, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ देखिए सिंपल क्लियर में आ जाता है zero point thirty U S D trading fees इसमें कटी और कैश फ्लो जो था वो आपको लेकिन यहाँ देखने को नहीं मिलेगा, बस ये प्रॉब्लम है। कैश फ्लो के लिए ऑर्डर हिस्ट्री में जाएंगे जहाँ पे आप जो भी लॉस और प्रॉफिट करेंगे वो दिखेगा, लेकिन trading फीस जो लग रही है आपके पर आपके पर ट्रेड में वो यहाँ देख सकते हैं। अब देखिए मैंने काफ़ी ट्रेड बाय और सेल करे खुद एक्सपीरियंस करने के लिए, पहले समझने के लिए कि क्या हो रहा है, जिससे आपको ईजिली एक्सप्लेन कर सके। तो देखिए ट्रेड मैंने यहाँ ट्वेंटी कॉन्ट्रैक्ट तक बाय करे, लेकिन ट्वेंटी कॉन्ट्रैक्ट जब मैंने ट्रेड सेल करा था तो मुझे सिक्सटी यूएसडी लगे थे सेल करने पे। जैसे इंडियन मार्केट में होता है, जब भी आप बाय करेंगे या सेल करेंगे तो आपको उसके अलग अलग ब्रोकरेज कह सकते हैं, trading फीस कह सकते हैं, देनी पड़ेगी। उसी तरह से delta exchange में भी है, आप जब भी बाय करेंगे सेल करेंगे तो आपको बार बार उसकी trading फीस या कह सकते हैं Trading Charges देने पड़ेंगे। अभी मैंने इतना ट्रेड करा, ट्वेंटी मैक्सिमम कॉन्ट्रैक्ट बाय करें, लेकिन किसी में एक यूएसडी का भी चार्ज नहीं लगा। लेकिन हाँ, अगर दो को मिलाते हैं तब भी इतना चार्ज नहीं हो रहा। देखिए मैंने जब बाय करा था ट्वेंटी कॉन्ट्रैक्ट्स को तो फीस ये थी ज़ीरो पॉइंट टू फोर और जब सेल करा तो सिक्सटी, तो eighty four point zero point eighty four U S D, मतलब एक डॉलर भी नहीं लगा। मतलब एक इंपॉर्टेंट चीज़ और है, यहाँ लेवरेज देख सकते हैं। लेवरेज को हंड्रेड पे ही रखेंगे, क्योंकि अगर आप लेवरेज मान लीजिए, जैसे मैं आपको शो करता हूँ, आपने सोचा यार लेवरेज नहीं लेना चाहिए, क्योंकि बहुत से लोग कहते हैं लेवरेज नहीं लेना चाहिए। अगर लेवरेज नहीं लेंगे मार्केट में तो आप यहाँ पे सस्टेन नहीं कर पाएंगे और ना ही यहाँ पे ज़्यादा अर्निंग कर पाएंगे। लॉस होता है, लेकिन आपकी जब स्ट्रैटेजी सही होगी तो लॉस बिल्कुल नहीं होगा, क्योंकि आपने अपना स्टॉप लॉस पहले से फिक्स कर रखा है कि मैं दो सौ रुपये तक या तीन सौ रुपये तक या दो डॉलर तीन डॉलर तक ही लॉस को होल्ड करूंगा, उसके बाद मैं एग्जिट कर दूंगा। जब भी मार्केट आपके फेवर में होगी तो आप दो डॉलर के लिए प्रॉफिट के लिए नहीं बैठेंगे, आप उसको वेट करेंगे कि वो कम से कम दस डॉलर पंद्रह डॉलर तक जाए। तो यहाँ पे मान लीजिए अगर मैं लेवरेज फाइव कर देता हूँ, ठीक है, मैंने लेवरेज फाइव कर दिया, सेट कर दिया फाइव से, और मुझे यहाँ पे सेल की एक और पोजीशन अगर मान लीजिए बनानी है, कॉन्ट्रैक्ट पे आए, कॉन्ट्रैक्ट पे आने के बाद मुझे लगता है कि यार यहाँ पे दस कॉन्ट्रैक्ट और लेने चाहिए, मार्केट अभी नीचे गिर जाएगा। तो मैंने 10 लिखा तो यहाँ 10 ले सकते हैं, लेकिन अगर मेरा मन होता है कि मैं 20 कॉन्ट्रैक्ट ले लूँ तो देखिए यहाँ इनसफिशिएंट बैलेंस आ गया, क्योंकि लेवरेज के बिहाफ से ही आप कॉन्ट्रैक्ट लेते हैं। लेकिन ऐसा नहीं है कि आपके अकाउंट में अगर चार हज़ार पाँच हज़ार रुपये पड़े हैं तो आपने यहाँ 20 का कॉन्ट्रैक्ट ले लिया तो चार हज़ार पाँच हज़ार तुरंत गायब हो जाएंगे। कटेंगे वैसे ही धीरे धीरे एक एक दो दो डॉलर करके ही, जो कि आप अपनी आंखों से देख सकते हैं और इतने समझदार हैं कि कितना स्टॉप लॉस आप झेल सकते हैं। जब भी यहाँ पे बाय या सेल पोजीशन बनाए उससे पहले लेवरेज को 100 पे सेट ज़रूर कर दे। और देखिए 100 पे सेट करने के बाद 20 कॉन्ट्रैक्ट आप आराम से ले सकते हैं। कोई ज़बरदस्ती यहाँ नहीं है कि आपको लेवरेज नहीं बढ़ाना है या लेवरेज कम ही रखना है। उसके बाद यहाँ पे बस फिर से वीडियो के एंड में मैं एक बेसिक और इंपॉर्टेंट चीज़ आपको बताना चाहता हूँ। आपका वॉलेट बैलेंस अगर 5000 है, देखिए मेरे मैं अर्निंग कर चुका हूँ इसलिए मैं विड्रॉ कर लेता हूँ, इसलिए 5000 से ज़्यादा मैं अपने वॉलेट में रखता ही नहीं हूँ। अब की बार जब मैंने 5000 ऐड करे थे तो उसमें देखिए मैं लॉस में चल रहा हूँ। तो ये मेरे एक दिमाग में स्ट्रेटेजी बनी है कि हाँ भाई मुझे अब कवरिंग करनी है, उसके ऊपर गेन करना है। अगर आपके वॉलेट में सिर्फ 5000 है, मान लीजिए आपने 5000 डाले तो यहाँ पूरे 5000 आ जाएंगे। तो आप, मेरा सजेशन यही है, अगर आपकी स्ट्रेटेजी अच्छी है, आप अर्न करते हैं हमेशा, तो कोई बात नहीं, फिर तो आप चाहे जितना लीजिए आप तो अर्न करते ही हैं। लेकिन अभी आप नए हैं और आपको थोड़ा सा डर भी है, यार कभी मार्केट मेरे खिलाफ मूव करती है, जब भी बाय करो तो बाय करते हैं तो सेल होने लग जाती है मार्केट, सेल करते हैं तो बाय होने लग जाती है। तो भाई इस कंडीशन में मैं यही आपसे कहूँगा, यहाँ पे आप दो कॉन्ट्रैक्ट से ज़्यादा मत लें। तो फ्रेंड्स अब बाकी सब चीज़ें तो आपने समझ ली कि कैसे आपको बाय करना है, कैसे सेल करना है। लेकिन मेरा कहना है अगर आपके अकाउंट में फाइव थाउजेंड रुपीज़ हैं या फोर, फोर थाउजेंड रुपीज़ हैं, इतना ही आपने डिपॉजिट करा है, तो यहाँ जो कॉन्ट्रैक्ट आप बाय करें वो फाइव कॉन्ट्रैक्ट से ज़्यादा बाय ना करें, वरना काफ़ी ज़्यादा charges लग जाएंगे। और अभी आप हो सकता है बिगनर हो तो समझने समझने में फाइव थाउजेंड रुपीज़ आपके गायब हो जाएंगे। तो आप एक कॉन्ट्रैक्ट या दो कॉन्ट्रैक्ट लेके अपनी पोजीशन क्रिएट करें और स्ट्रेटेजीज बनाएं। जब आपको ज़्यादा अर्निंग होने लग जाए थोड़ी बहुत यहाँ कॉन्ट्रैक्ट आप बढ़ा सकते हैं।
तो फ्रेंड्स I hope ये वीडियो आपने एंजॉय करी होगी, और भी जो वीडियो रिलेटेड है delta exchange से वो मिस ना हो जाए, इसीलिए बेल नोटिफिकेशन जरूर क्लिक कर दीजिएगा। और वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thanks for watching my video.